हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मेरा नाम है सौरभ और आप देख रहे हैं perfectmobilesolution। मेरे पास ये जो डिवाइस है दोस्तों इन्फिनिक्स ब्रांड की है और इसका मॉडल नंबर है Infinix Hot 50 5G। इस डिवाइस में प्रॉब्लम यह है दोस्तों कि डिवाइस हमारी frp lock है, यानी कि Google Account lock है, जीमेल आईडी लॉक है। तो इस वीडियो में मैं Infinix Hot 50 5G का frp कैसे रिमूव करना है आपको बताऊंगा step by step. So please video को स्किप नहीं करिएगा। यहाँ पे ध्यान दीजिए दोस्तों, आपको कैसे पता चलेगा कि आपकी डिवाइस frp lock है, एक छोटा सा ट्रिक बता देता हूं। ऊपर की तरफ कोने में ध्यान दीजिए, एक छोटा सा लॉकर शो कर रहा है, है ना। तो इस टाइप का लॉकर अगर आपके डिवाइस में शो करता है तो इसका मतलब कंफर्म है कि डिवाइस आपकी frp lock है। फिर भी मैं आपको कंफर्म कर देता हूं कि मेरे पास ये जो इन्फिनिक्स की डिवाइस है ये frp lock है। कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे आ चुके हैं। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट का ऑप्शन हाईलाइट नहीं है, तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, यहाँ पे डिवाइस को किसी वाईफाई से कनेक्ट करना होगा क्योंकि डिवाइस में नेट का चलना जरूरी है। तो डिवाइस को मैंने वाईफाई से कनेक्ट किया, यहाँ पे नेक्स्ट हाईलाइट हो गया। अब यहाँ से करेंगे नेक्स्ट। कुछ सेकंड वेट करने के बाद दोस्तों आपको कंफर्म हो जाएगा कि मेरे पास ये जो इन्फिनिक्स की डिवाइस है ये पूरी तरह से frp lock है। यहां से आपको सिंपल डोंट कॉपी पे क्लिक करना है और ये देखिए आप देख सकते हैं वेरीफाई पैटर्न का ऑप्शन आ गया, यानी कि डिवाइस पहले हमारी पैटर्न लॉक थी और ये पैटर्न आपको पता होना चाहिए। तो ये पैटर्न हमको नहीं पता है, पैटर्न की जगह पे पिन या पासवर्ड भी हो सकता है। सेकंड ऑप्शन देख सकते हैं नीचे की तरफ use my Google account instead, मैं इस पर क्लिक करता हूं और अब देखेंगे यहां पे लिख के आएगा वेरीफाई योर अकाउंट। आपने देखा वेरीफाई योर अकाउंट का ऑप्शन आ गया। अब पूरी तरह से कंफर्म हो गया ना कि डिवाइस आपकी frp lock है, क्योंकि अब इस डिवाइस का frp bypass करने के लिए आपको इसी डिवाइस का ईमेल आईडी यानी कि जीमेल आईडी यहाँ पे वेरीफाई करना होगा, जो कि हमको नहीं पता है। ओके, तो इस वीडियो में Infinix Hot 50 5G का frp कैसे रिमूव करना है इस वीडियो में आपको बताऊंगा। सो प्लीज वीडियो को स्किप बिल्कुल नहीं करिएगा। ध्यान दीजिए दोस्तों, लेटेस्ट सिक्योरिटी में इस डिवाइस का frp जो है कि टोटली ऑनलाइन अनलॉक होगा, ठीक है। तो अगर आपके पास ये डिवाइस है या किसी भी ब्रांड की कोई भी डिवाइस है और आपको अपनी डिवाइस ऑनलाइन घर बैठे बैठे अनलॉक करवानी है तो इसके लिए आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा कॉन्टैक्ट डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। तो चलिए दोस्तों अब आपको बताते हैं कि कैसे आपको Infinix Hot 50 5G का frp bypass करना है। इसके लिए दोस्तों मैं आ चुका हूं अपने लैपटॉप के स्क्रीन पे और यहां से वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले आपको करना क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिए इस डिवाइस में जो चिपसेट है वो MTK है, ठीक है। तो आपको मीडियाटेक का जो ड्राइवर है वो आपको अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में इंस्टॉल करके रखना है, ओके। दूसरी चीज, जिस टूल का यूज करके हम इस डिवाइस को अनलॉक करने वाले हैं वो है Android multi tool. तो यहाँ गूगल पे आप सिंपली टाइप करेंगे Android multi tool तो आपको दिख जाएगा। यहाँ पे देखिए Android multi tool का होम पेज दिखता है, आप इस पर क्लिक करके और यहाँ पे थोड़ा सा साइड में आएंगे नीचे की तरफ तो दिखेगा Android multi tool.
जो कि बिल्कुल लेटेस्ट है। आप इस पर क्लिक करके इस टूल को बहुत इजीली डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। ड्राइवर का खास, खास तौर से ध्यान रखें दोस्तों, अगर आपने ड्राइवर इंस्टॉल नहीं किया हुआ है तो आपकी डिवाइस pc से कनेक्ट नहीं होगी, इसलिए प्लीज़ ड्राइवर जरूर इंस्टॉल करके रखें। अब यहाँ पे देखिए टूल हमारा डाउनलोड हो चुका है, तो मैं क्या करूँगा, सिंपल इस पर क्लिक करूंगा और इसे ओपन कर लूंगा। यहाँ पे कुछ परमिशंस हैं तो आपको यहाँ पे देनी पड़ती हैं। यहाँ पे रन एनीवे करेंगे, यस या नो का ऑप्शन आएगा, आप यस करेंगे। हाँ, एक चीज़ ध्यान रखिए, अगर आपके लैपटॉप या कंप्यूटर में एंटीवायरस है तो प्लीज़ उसे डिसेबल कर लें, क्योंकि एंटीवायरस की वजह से ये टूल ओपन नहीं होता है, ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। सो प्लीज़ एंटीवायरस को आप डिसेबल कर लें। अब ये देखिए दोस्तों, Android multi tool पूरी तरह से ओपन हो चुका है और बहुत ही ईजी इंटरफेस इस टूल का है। अब आपको करना क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे ईमेल आईडी और पासवर्ड की जरूरत होती है। तो जैसा कि मैंने बताया ना कि ये टूल पेड है, तो इस टूल का एक्टिवेशन मैंने पहले से करके रखा है। मैं सिंपली करूंगा क्या, अपना आईडी और पासवर्ड यहाँ पे एंटर करके इस टूल को लॉगिन करूंगा। आईडी और पासवर्ड दोस्तों मैंने एंटर कर लिया। अब मैं लॉगिन पे क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे ये टूल पूरी तरह से लॉगिन होके ओपन हो जाएगा। और ये देखिए ये टूल पूरी तरह से लॉगिन होके ओपन हो चुका है और बहुत ही इजी इंटरफेस इस टूल का आपको देखने को मिलेगा। अब दोस्तों यहाँ पे दो ऑप्शंस हैं, पहला ब्रांड का, जहां से आप अपने आपका जो भी ब्रांड है यहाँ से ब्रांड आप सेलेक्ट कर सकते हैं, और सर्च फॉर मॉडल यानी कि आपका जो भी मॉडल है यहाँ पे आप टाइप करके सर्च कर सकते हैं, ठीक है। अभी आपको करना क्या है, ये ब्रांड की लिस्ट है, आपको इस पे आना है, आपका जो भी ब्रांड है, जैसे कि हमारा ब्रांड इन्फिनिक्स है, हम इन्फिनिक्स सेलेक्ट करेंगे, ओके। अब उसके बाद यहाँ पे सर्च फॉर मॉडल है, ठीक है, तो यहाँ पे आप टाइप कर दीजिए आपका जो भी मॉडल है, आप ये मॉडल यहाँ पे टाइप करेंगे। हॉट 50 मैंने टाइप किया तो ये देखिए हॉट 50 5G आ गया। आप इस पर क्लिक करें, क्लिक करते ही दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस दिखेंगे। फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन है, यानी कि अगर आपकी डिवाइस पैटर्न, पिन या password lock है तो इसे आप यहाँ से रिमूव कर सकते हैं, या फैक्ट्री रीसेट प्लस एफआरपी यानी कि पैटर्न, पिन, password lock और साथ में एफआरपी यानी कि Google account lock, Gmail ID lock भी रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। तो हमें एक्चुअली करना क्या है, इस डिवाइस का एफआरपी रिमूव करना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे देखिए थर्ड ऑप्शन रीसेट एफआरपी का दिया है, सारे ऑप्शंस दे रखे हैं। इस डिवाइस को फ्लैश भी आप कर सकते हैं, तो सारे ऑप्शंस दे रखे हैं, जिसकी जरूरत है आप यहां से यूज कर सकते हैं, ठीक है। हमें चूंकि एफआरपी रिमूव करना है, हम रीसेट एफआरपी पे क्लिक करेंगे, यहां पे ओके का ऑप्शन आएगा, ओके पे क्लिक करेंगे, ओके। अब डिवाइस को कनेक्ट कैसे करना वो समझ लेते हैं। इसके लिए आपको सिंपली करना क्या है दोस्तों, सबसे पहले डिवाइस को पूरी तरह से पावर ऑफ कर लेना है, ओके। तो यहां से डिवाइस को मैंने पावर ऑफ किया। कनेक्ट करने का तरीका बहुत ही सिंपल है, बहुत ही ईजी है। डिवाइस को सबसे पहले आप पूरी तरह से पावर ऑफ कर ले। जब डिवाइस आपकी पावर ऑफ हो जाए तो अब आपको डायरेक्टली यूएसबी केबल इंसर्ट करना है। जैसे यूएसबी केबल इंसर्ट करेंगे, टूल में आप देखेंगे मीडियाटेक का पोर्ट शो करेगा, ठीक है, सॉरी मीडियाटेक प्री लोडर का पोर्ट शो करेगा। ये देखिए मैंने क्या किया, ये देखिए यूएसबी केबल इंसर्ट किया। ड्राइवर आपको प्रॉपर इंस्टॉल करके रखना है, ये देखिए, ठीक है। अब वहां पे देख सकते हैं दोस्तों मीडियाटेक प्री लोडर का पोर्ट शो कर दिया, ओके। और कुछ ही सेकंड में आप देखेंगे डिवाइस का एफआरपी पूरी तरह से अनलॉक हो जाएगा।
देख सकते हैं प्रोसेस हो रहा है और जैसे ही प्रोसेस कंप्लीट होगा डिवाइस हमारी रिबूट होकर पूरी तरह से ऑन हो जाएगी। वो देखिए टाइम कितना लगा, नीचे की तरफ ध्यान देंगे दोस्तों तो 52 सेकंड्स का टाइम लगा दोस्तों। और ये देखिए डिवाइस हमारी रिबूट होकर ऑन हो गई। ये देखिए 52 सेकंड्स का टाइम लगा, डिवाइस ऑन हो गई। अब ये यूएसबी केबल हम यहाँ से रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। ड्राइवर का आपको खास तौर से ध्यान रखना, अगर ड्राइवर आपने प्रॉपर तरीके से इंस्टॉल किया है डिवाइस आपकी pc से कनेक्ट हो जाएगी। पूरा प्रोसेस आपको बता दिया। तो अगर आप भी ये डिवाइस यूज कर रहे हैं या किसी भी ब्रांड की कोई भी डिवाइस यूज कर रहे हैं, अगर आपको उसे घर बैठे बैठे अनलॉक करवाना है, कॉन्टैक्ट डिटेल्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया, वहां से आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। डिवाइस रिबूट होकर ऑन हो गई। और अब ध्यान दीजिए दोस्तों, ऊपर की तरफ सबसे पहले यहाँ पे ऊपर की तरफ ध्यान दीजिए, आप देख सकते हैं किसी भी टाइप का लॉकर शो नहीं कर रहा। It's mean कि डिवाइस का जो frp lock है ना वो पूरी तरह से रिमूव हो चुका है, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, ये देखिए कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे आ चुके हैं। और ये देखिए अभी क्या करते हैं, यहाँ पे वाईफाई कनेक्ट है ना, पहले हम इसे फॉरगेट कर देते हैं, डिस्कनेक्ट कर देते हैं। ओके, डिस्कनेक्ट करने के बाद भी दोस्तों अब देखिए ये स्किप का ऑप्शन यहाँ पे आ गया। ओके, यानी कि अब तो कंफर्म हो गया ना कि डिवाइस frp lock है। तो ये पूरा फुल प्रोसेस है Infinix Hot 50 5G का frp bypass करने का, ठीक है, सॉरी रिमूव करने का। बाईपास नहीं कर सकते इस डिवाइस को, तो इसका frp हमने अनलॉक करके दिखा दिया, सारा प्रोसेस आपको बता दिया। उम्मीद है वीडियो आपको जरूर पसंद आएगी। अच्छी लगे वीडियो तो प्लीज वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करें। और दोस्तों अगर आपको किसी भी ब्रांड की कोई भी डिवाइस घर बैठे बैठे अनलॉक करवानी हो तो इसके लिए आप मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। मेरा कॉन्टैक्ट डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। कंप्लीट सेटअप भी आपको करके दिखा दिया दोस्तों। आप देख सकते हैं हमारे डिवाइस का frp lock पूरी तरह से रिमूव हो गया, डिवाइस हमारी पूरी तरह से अनलॉक हो गई। My phone में आके मॉडल कंफर्म कर देता हूं, देख सकते हैं मॉडल नंबर है Infinix Hot 50 5G। यहाँ पे देखिए X6720। Device की सिक्योरिटी दोस्तों अगर आप देखेंगे तो डिवाइस की सिक्योरिटी बिल्कुल लेटेस्ट Android 14 से अप टू डेट है। अगर आपको कोई टूल परचेज करना है, किसी डोंगल का एक्टिवेशन चाहिए या किसी भी ब्रांड की कोई भी डिवाइस घर बैठे बैठे अनलॉक करवानी है तो आप मुझसे कांटेक्ट जरूर करें। कांटेक्ट डिटेल मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है। Thanks for watching this video.